नमस्कार आपका स्वागत है दोस्तों, गरुड पुराण में भगवान श्री कृष्ण ने गरुड जी को मृत व्यक्ती की ऐसी चीजों के बारे में बताया है, जिनका इस्तमाल किसी भी जीवित व्यक्ती को नहीं करना चाहिए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि प्रकृती का यह नियम है कि जिसका भी जन्म हुआ है, उसकी मृत्यू भी निश्चित ही है मृत्यू ऐसा सत्य है, जिसे कोई भी नकार नहीं सकता है मृत्यू निकट आने पर मनुष्य को अपने शरीर का त्याग अवश्य ही करना पड़ता है और शरीर के साथ वह व्यक्ति सभी भौतिक वस्तुओं का भी त्याग कर देता है अर्थात मनुष्य मृत्यू के पश्चात इस मृत्यू लोग की कोई भी वस्तु अपने साथ लेकर नहीं जा सकता उसके साथ केवल उसके पाप और पुन्य ही जाते हैं यदि किसी मनुष्य ने अपने जीवन काल में पाप से अधिक पुन्य किये है तो उसे मृत्यू के समय कोई कष्ट नहीं होता है और उसके प्रान सहज गती से निकलते हैं लेकिन जिस व्यक्ति ने जीवन धर पाप किये हो उसकी मृत्यू बहुत दर्गनाख होती है उसे मृत्यू के समय बहुत पीडा सहन करनी पड़ती है यमराज के दूत उस पर बिलकुल भी दया नहीं दिखाते हैं और उसे अपने पाश में बांध कर खीचते हुए यमलोक ले जाते हैं यमलोक जाने के मार्ग पर उस पापी व्यक्ति को बहुत दुख होता है वह हाहा कार करता हुआ नरक के मार्ग पर चलता है लेकिन यम के दूतों को उस पर दया नहीं आती है और वे उसे और पीडा देते हैं श्री कृष्ण कहते हैं कि आत्मा का इस संसार में कुछ भी अपना नहीं है आत्मा अमर है उसका कभी अंत नहीं होता है वह अपने कर्मों के अनुसार बार बार जन्म लेती है मनुष्य का शरीर भी उसका अपना नहीं है वह भी उसे कुछ ही समय के लिए इश्वर द्वारा प्राप्थ हुआ है जो एक दिन पंच तत्वों में विलीन हो जाएगा किन्तु फिर भी मनुष्य इस संसार में जन्म लेकर कई भौतिक सुखों के मोह में पढ़ जाता है मृत्यू के बाद भी उसका उन वस्तुओं के प्रती मोह नहीं छूटता है श्री कृष्ण कहते हैं कि जब तक मनुष्य सांसारिक वस्तुओं का मोह त्याग करके संपूर्ण रूप से इश्वर को अपना नहीं लिता तब तक वह अलग-अलग योनियों में जन्म लेकर प्रित्वी लोग पर ही भटकता रहता है कभी कभी यह मोह इतना अधिक होता है कि वह मृत्यू के बाद भी इसी प्रित्वी लोग पर भमण करता है अर्थात वह प्रेत योनी धारण करता है श्री कृष्न कहते हैं कि यदी किसी मनुष्य की अकाल मृत्यू हो जाती है तो वह भी प्रेत योनी में चला जाता है और प्रेत योनी में वह अपने ही परिवार के लोगों को दुख देने लगता है कई बार हम अपने मृत परिजनों की वस्तूओं को उनकी याद में अपने पास रख लेते हैं या उनकी वस्तूओं का उप्योग भी करने लग जाते हैं लेकिन गरुर पुरान के अनुसार हमें मृत व्यक्ती की कुछ वस्तूओं का उपयोग कभी नहीं करना चाहिए। क्योंकि इन वस्तूओं के साथ उस मृत व्यक्ती की उर्जा जुडी हुई होती है। उस मृत व्यक्ती का उन वस्तूओं के प्रती मोह बहुत अधिक होने के कारण वह मृत्यू के बाद भी उन वस्तूओं से जुड़ा रहता है। और यदि कोई इन वस्तूओं का प्रयोग करता है, तो उसे कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। वह मृत आत्मा उसे कई प्रकार से कष्ट देने लगती है। इसलिए किसी भी मनुष्य को मरे हुए व्यक्ती की चीजों का इस्तिमाल कभी नहीं करना चाहिए। गरुर पुराण में मृत व्यक्ती की ऐसी तीन चीजे बताई गई है, जिनका कभी भी इस्तिमाल नहीं करना चाहिए। अन्यथा मृत व्यक्ती की आत्मा प्रिथवी लोग पर ही भटकती रहेगी और उसे कभी मोक्ष की प्राप्ती नहीं होगी, अथवा उसे दूसरा शरीर भी कभी प्राप्त नहीं होगा। ऐसी आत्मा आपको भी अनेक प्रकार के कष्ट देती है। श्री कृष्ण कहते हैं, जब किसी की मृत्यू के बाद उस व्यक्ती को अगर प्रेत योनी मिलती है, तो वह अपने ही परिवार को दुख देता है। इसी लिए उसकी वस्तुओ का उप्योग कभी नहीं करना चाह सबसे पहले जानते हैं, घर में मृत व्यक्ती की तस्वीर कहा पर लगानी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार प्रत्येक मनुष्य को अपने घर में पूर्वजों की तस्वीरे अथवा चित्र अवश्य लगाने चाहिए। इसे बहुत ही शुभ माना गया है। अपने मृत परिजन का चित्र बनाते समय इस बात का ध्यान रखे कि उनका चित्र अथवा तस्वीर दुखी अथवा क्रोधी अवस्था में ना हो। आपके पूर्वज चित्र में प्रसन दिखाई देने चाहिए। जब भी हम उनके चित्र के दर्शन करे तो हमारे मन में उनके प्रती श्रध्धा तथा प्रेम का भाव प्रकट हो। यदि पूर्वजों का चित्र क्रोधी अवस्था में हो तो यह मन में भई की स्थिती निर्मान करता है। छोटे बालक उनसे प्रेम करने के बजाय द्वेश करने लगेंगे। इसलिए पूर्वजों का चित्र अथवा पित्र पक्ष के दिनों के अलावा अन्य दिनों में उनका आवाहन अथवा उनकी पूजा नहीं करनी चाहिए। पूर्वजों की तस्वीरों को भूल से भी पूजा घर में नहीं रखना चाहिए। इससे भगवान का अपमान होता है। इससे आपके सभी पित्रगण, अत्यंत, दुखी और क्रोधित हो जाते हैं। यदि आपके किसी परिजन की अकाल मृत्यु हुई है, तो वे प्रेत यो के लोगों को परिशान करते हैं। ऐसे में आपको उनकी तस्वीरे घर में नहीं लगानी चाहिए। और पित्र पक्ष में उनका श्राध भी नहीं करना चाहिए। पित्रों की तस्वीरे सदैव ही उत्तर दिशा की दीवार पर लगानी चाहिए ताकि उनका मुख दक्षिन दिशा की तरफ होना चाहिए इसके अलावा अने किसी भी दिशा में पित्रों की तस्वीरे लगाना अशुभ माना गया है खास कर इशान कोन में पित्रों की तस्वीरे भूल से भी नहीं लगानी चाहिए पित्र पक्ष में भी पित्रों के लिए किये जाने वाले सभी कार्य दक्षिन दिशा की तरफ मुख करके करने चाहिए ध्यान रहे मृत व्यक्ती के साथ कभी भी जीवित व्यक्ती की तस्वीरे नहीं लगानी चाहिए साथ ही शयनकक्ष में और रसोई घर में पित्रों की तस्वीरे ना लगाएं आईए अब जानते हैं मृत व्यक्ती की कौन सी चीजों का उपयोग नहीं करना चाहिए सबसे पहली चीज है मृत व्यक्ती के कपड़े गरूर पुरान के अनुसार मृत व्यक्ती के कपड़ों का कभी भी इस्तिमाल नहीं करना चाहिए उन्हें भूल कर भी पहनना नहीं चाहिए ऐसा करने से मृत व्यक्ती की आत्मा उस व्यक्ती से जुड़ जाती है जो इनका इस्तिमाल करता है मृत व्यक्ती की यादें उस व्यक्ती को सताने लग जाती है, जो उनके कपड़ों का इस्तिमाल करता है, जिस कारण वो व्यक्ती मानसिक और शारिरिक रूप से कमजोर हो जाता है, उस व्यक्ती को अपने मृत परिजन की उर्जा का एहसास भी होने लगता है, इसलिए मृत व गरूर पुरान में कहा गया है कि मृत व्यक्ति के गहने भी उसके कपड़ों की तरह ही उसकी उर्जा के स्रोत होते हैं। वो आत्मा उस व्यक्ति को परिशान करने लग जाती है। आत्मा मोक्ष की राह पर न जाकर इसी मृत्यू लोक में अपने ही परिजनों को ही परिशान करने लग जाती है। इसलिए मृत व्यक्ति के गहनों का कभी भी इस्तिमाल नहीं करना चाहिए। व्यक्ति की मृत्यू के बाद उसके गहनों को गला कर अन्य आभूशन करवा लेने चाहिए, अन्य था उन्हें मंदिर में दान कर देना चाहिए। तीसरी चीज है मृत्य व्यक्ति की घड़ी। जिस कारण उस व्यक्ति की घड़ी का कभी भी इस्तिमाल नहीं करना चाहिए। ऐसी मृत्य व्यक्ति की घड़ी को हमेशा दान ही करना उत्तम माना जाता है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी।